हलो फ्रेंड्स मैं श्वेता अपने किचिन से आपके किचिन तक कुछ भी बनाओं मैं लेकर आई हूँ आम कीखी जिसे हम मैंगो रसाइन भी कहते हैं इसमें सबसे पहले हम आम को बारी काट लेंगे या फिर चौपर की साहता से अच्छे से चौप कर लेंगे यह देखिए हमारे पस चौप किया हूँ मैंगो इस तरह से है यहां मैंने आधा कोकुनट कोकुनट मिल्क निकालने के लिए लिया है कोकुनट को थोड़ा सा पानी डाल कर पीस लेंगे और उसे अच्छे से चान लेंगे जिससे हमें कोकुनट मिल्क मिल जाएगा लगवग आधा ग्लास कोकुनट मिल्क रेडी है अब हम चौप मैंगो को एक बावल में लेंगे और धीरे धीरे उसमें कोकुनट मिल्क डालती जाएगे और मिलाती जाएगे इसके बाद हम इसमें 2 चम्मत जागरी गुड मिला देंगे और गुड को हमें अच्छे से मिक्स करना है कि इसमें इसके गुटलिया न रह जाएं अच्छे से हाथ से मसल सकते हैं या फिर पानी में गोल कर गुड को मिला सकते हैं हमारी मैंगो की खीर यहां पर तयार हो जाती है लेकिन इसका टेस्ट और बढ़ाने के लिए इसमें हम घी का तड़का लगा सकते हैं घी में गरम करके हम काले तिल डालेंगे और इसको चटकने पर इसको हम अपने खीर में डाल देंगे गर्मियों में तो ठंडा ही खाने में मज़ा आता है इसलिए इसमें थोड़े से आइस क्यूब डालेंगे साथ ही कुछ मैंगो के पीस